My dear young viewers and my dear scholars, twelfth class के स्टूडेंट्स, कैसे हैं बेटा आप लोग? और पढ़ाई बहुत तेज़ी से चल रही होगी क्योंकि स्कूलिंग के बस ये लास्ट डेज है, इसको एंजॉय कर लीजिए जितना करना है, लेकिन एंजॉयमेंट के साथ में पढ़ाई बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके बाद में ट्वेल्थ के बाद में स्कूलिंग के बाद that there will be a new twist and turn in your life. ये बहुत ग्रेट ट्विस्ट एंड टर्न होता है। ओके, तो ये ट्विस्ट एंड टर्न को बेयर करने के लिए you people, I hope that you people all are ready. Yes, you are most welcome in Naayab Thoughts In English and your teacher Renu is here. और आज हम पढ़ने जा रहे हैं, थोड़ी सी डिफिकल्ट है, फिलोसॉफिकल थॉट के साथ एक पोअम है जिसमें पोइट ने बहुत ही ज़्यादा अपना एग्रेस एग्रेशन अपना दिखाया है, बहुत गुस्सा दिखाया है पोइट ने। And the poem is poem number Flamingo, class 12th, Flamingo, poem number 4, a roadside stand. Okay, roadside stand का मीनिंग क्या? कि सड़क के किनारे वो स्टैंड, कौन से स्टैंड? जो कि बहुत थोड़े पुअर लोग होते हैं, जो कि हाईवे वगैरह पे, हाईवे क्या होते हैं, लंबी लंबी सड़कें होती हैं जो कि अलग-अलग बहुत दूरी दूरी पर जाती हैं, जो कि बहुत दूर दूर की जगहों को कनेक्ट करती हैं, हाईवे वो होते हैं। तो जहाँ पर घर मकान वगैरह नहीं होते और बीच में अगर लोगों को किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए, पानी की, वेजिट-, वेजिटेबल्स की या फ्रूट की या किसी और स्नैक्स या किसी चीज़ की, छोटी मोटी ऐसी चीज़ों की ज़रूरत पड़ जाए, तो वो स्टैंड जो होते हैं, हालांकि बहुत अच्छी चीज़ें तो नहीं बेचते हैं मैं कहती हूँ, लेकिन यह है कि काम चलाने वाली बहुत सारी चीज़ें ऐसी बेचते हैं जिसकी, जिसकी ज़रूरत हमें अर्जेंटली कभी भी इमरजेंसी में पड़ सकती है। तो ये रोड साइड स्टैंड जो है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने आ, लिखी है पोएम, इसके पोएट जो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं। ओके, इस पोएम को पढ़ाने से पहले, अबाउट द पोएट के पहले भी मैं आपको छोटा सा इसके बारे में, इसकी सेंट्रल आइडिया, इसका मैसेज, इसकी समरी जो पोएम के अंदर कहा गया वो बताने वाली हूँ। After that we will read the, I will explain you the poem. इस पोएम के अंदर पोइट ने अनइक्वल सोसाइटी के बारे में बताया। अनइक्वल कौन सी? एक शहर में रहने वाले रिच लोग और एक गांव में रहने वाले पुअर लोग, है ना। हालांकि पुअर जो गांव में रहने वाले गरीब लोग हैं, उन लोगों को हमसे बदले में चाहिए कुछ नहीं होता, देते वो बहुत कुछ हैं, हमें बदले में उन, उन, उनको बदले में नहीं चाहिए होता। और ये डिवीज़न बहुत ह्यूज डिवीज़न है, रिच और पुअर के बीच की डिवीज़न अनइक्वल सोसाइटी के अंदर। तो यहाँ पर पोइट जो है, poet expresses his anger at the mean behaviour of rich towards poor. और पोइट को बहुत गुस्सा आता है नीच व्यवहार, अमीर लोगों का जो नीच व्यवहार, व्यवहार है ना गरीब लोगों के प्रति, वो बहुत ही उसे गुस्सा आता है। और क्यों गुस्सा आता है, कि क्या व्यवहार करते हैं रिच लोग जो है पुअर के साथ, तो ये पोम में दिया हुआ है, अभी हम पढ़ेंगे इसे। नेक्स्ट हम ये कह सकते हैं कि जो पुअर फार्मर होती हैं, जो बेचारे किसान गरीब होते हैं, वो अपने घर के बाहर की तरफ में एक स्टैंड लगा लेते हैं हाईवे का, या तो वेजिटेबल का होता है, फ्रूट्स का होता है, या फिर ऐसे फ्रूट्स भी कौन से वाले, कोई रोज़मर्रा के फ्रूट्स नहीं, जैसे कि थोड़े ऑड करके फ्रूट जो कि थोड़े सस्ते आते हैं उन्हें लगा लेती हैं। और स्टैंड की हालत भी बुरी होती है, आप ये मत सोचिए कि बड़ी आलीशान कोई दुकान है, नहीं, बेचारे लकड़ी के फट्टों के ऊपर सामान रख लेते हैं, ऊपर छप्पर इत्यादि लगा लेते हैं, तो ये शेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पोअम के अंदर आ, वो he does not beg money, जो फार्मर है आ, वो बस ये उम्मीद करता है कि जो भी people passing in the car would buy, जो भी लोग यहाँ से गुजर रहे हैं वो मेरे सामान को खरीदें। वो उनसे पैसों को की भीख नहीं माँगता, वो अपने सामान के बदले में ही पैसा माँगता है और वह सिर्फ कमाना चाहता है। वो चाहता है कि शहर का भी कुछ पैसा उसे मिले, लेकिन जो कार में जाने वाले हैं या अदर व्हीकल्स में जाने वाले हैं, they do not stop cars. और यहाँ पर एक बात बता दूँ आपको कि जो ये पुअर पीपल होते हैं, इनको अपने फेक और फॉल्स प्रॉमिसेस से रिच लोग या पॉलिटिशियन जो है वो एल्योर करते हैं, इन लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। तो स्पीकर जो है वो स्पीकर को इन लोगों के लिए बड़ी पिटी है, कंपैशन है, अटैचमेंट है पोइट को इन लोगों के साथ में, पुअर लोगों के साथ में। तो इस पोएम का जो मैसेज बनेगा ना बेटा वो ये होगा, to help the individuals who work day and night, they do not get anything in return. और बदले में वो बेचारे हमारे लिए दिन रात काम करते हैं, लेकिन बदले में उन्हें हमसे कुछ चाहिए नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि हमारी बहुत सारी दौलत उन्हें चाहिए होती है, नहीं, अपने मेहनत काम के बदले में ही उन्हें कुछ चाहिए होता है। यहाँ पर जो स्टैंड है, it is the symbol of poor people's life, गरीब लोगों की लाइफ का सिंबल है यहाँ पर स्टैंड जो है। और सेंट्रल आइडिया इसका क्या है कि रूरल या विलेज लाइफ जो होती है वो बड़ी ही सिंपल होती है, और विलेज की जो लाइफ होती है वो इतनी ज़्यादा सिंपल होती है कि उसके अंदर कोई भी ग्रैंडी और पॉम्प एंड शो दिखावेबाजी नहीं होती। लेकिन सिटी की लाइफ कैसी होती है, that it is full of pomp and show, it is a very complex life and it is a modern life. और इसके अंदर इतनी भागदौड़ होती है कि वो लोग किसी भी आ, के बारे में, कोई गरीब के बारे में सोचना तो दूर की बात है, किसी अपने के बारे में भी नहीं सोचते। ओके, तो this is what given in the poem a roadside stand written by Robert Frost. Now I am going to explain you the poem.
About the poet Robert Frost 1874 में बर्थ और 1963 में death, is a highly acclaimed American poet. एक बहुत ही ज़्यादा अमेरिका के प्रसिद्ध, बहुत ही महान प्रसिद्ध पोइट हैं ऑफ द ट्वेंटियथ सेंचुरी, बीसवीं शताब्दी के बहुत ही ज़्यादा एक्लेम्ड पोइट हैं। Robert Frost wrote about characters. Robert Frost ने उन चरित्रों के बारे में लिखा है, पीपल लोगों के बारे में, लैंडस्केप्स के बारे में लिखा है। लैंडस्केप क्या होती हैं? दूर दूर तक फैली हुई भूमि, ज़मीन, ठीक है, उसके बारे में लिखा है। His poems are concerned with human tragedies and fears. और उनकी जो पोअम है वो मनुष्य की त्रासदी, मनुष्य की दुख, तकलीफ, डर, तनाव, डिप्रेशन, इनके बारे में होती है। His reaction to the complexities of life, और उनकी जो प्रतिक्रिया है, हमारा जो लाइफ बड़ी जटिल होती है, मुश्किल होती है, उनके प्रति उनकी प्रतिक्रिया। And his ultimate acceptance of his burden, और वह स्वीकार करते हैं उन बोझों को जो कि इन ज़िंदगी की मुश्किलों की वजह से लाए गए हैं। भाई बोझ जो है ज़िंदगी के अंदर मनुष्य खुद लेकर आया है। अगर सिंपल ज़िंदगी जीता तो इतने बर्डन ना होते। जितनी लाइफ कॉम्प्लेक्स होगी उतना ज़्यादा बर्डन जो है मनुष्य के ऊपर आएगा। यस नाउ, और stopping by the woods on a snowy evening, birches, mending walls, ये उनकी जो है कुछ बहुत ही जानी मानी पोअम्स हैं। In the poem a roadside stand, और इस पोअम के अंदर पोइट ने क्या दिया हुआ है? फ्रॉस्ट प्रेजेंट्स, फ्रॉस्ट ने दिखाया है the lives of poor deprived people, गरीब और वंचित लोग। वंचित का क्या मतलब होता है? जिनको हर चीज़ से, हर चीज़ के लिए उन्हें तरसना पड़ता है, डिप्राइवेशन उसे कहते हैं। With pitiless clarity and with the deepest sympathy and humanity, uh, uh, deprived people with pitiless clarity, और एक ऐसे व्यक्ति जिनके ऊपर pitiless, जिसके ऊपर कोई दया नहीं आती, स्पष्ट रूप से लोगों को कोई दया नहीं आती और बहुत ही ज़्यादा गहरा, गहरी सहानुभूति है एंड ह्यूमैनिटी और मानवता के पॉइंट ऑफ व्यू से जो पोइट है वो इन लोगों से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं। Okay, now I am going to read the poem. Have you ever stopped at a roadside stand? What have you observed there? क्या आप कभी रोड साइड स्टैंड पर रुके हैं? What have you observed there? आपने वहाँ क्या ऑब्जर्व किया? ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है वो एक रोड साइड स्टैंड बना हुआ दिख रहा है पिक्चर के अंदर, आप देख सकते हैं ना किस अवस्था में है, बिल्कुल जर्जर अवस्था में है, टूटी फूटी अवस्था में है। Now The little old house, छोटा सा पुराना घर, वॉज आउट, बाहर बना है, with a little new shed, और इस घर के बाहर बना हुआ है एक छोटा सा नया छप्पर डला हुआ, एक शेड डला हुआ है, एक शेड बना हुआ है यहाँ पर। ओके, तो ये जो शेड होता है ये छप्पर इत्यादि डाल करके बना हुआ होता है, ठीक है। Now in front of the, कहाँ बना हुआ है ये शेड? आउटसाइड द हाउस, घर, एक छोटे से पुराने घर के बाहर। In front of the edge of the road, और रोड के कोने के सामने, वेयर द ट्रैफिक स्पेड, जहाँ पर वाहन ट्रैफिक तेज गति से दौड़ लगा रहे हैं, तेज गति से दौड़े चले जा रहे हैं। Speed, sped, sped, first form speed, second form और थर्ड फॉर्म स्पेड, स्पेड, तेज गति से दौड़े जा रहे हैं उस रोड के ऊपर, इसके सामने से a road side stand that too pathetically plead, और जो रोड साइड स्टैंड बना है ना, इतनी तेजी से भाग रहे वाहनों के सामने, प्लेड का मतलब होता है रिक्वेस्ट कर रहा है, प्ली, प्लेड, प्लेड, अपील कर रहा है। पैथेटिकली, पैथेटिकली क्या होता है कि बहुत ही सहानुभूति से उनकी सहानुभूति चाहता है और उनका ध्यान अपनी ओर चाहता है जो रोड साइड स्टैंड है। तो ये रोड साइड स्टैंड ना ह्यूमन बीइंग की तरह ट्रीट किया हुआ है यहाँ पे, तो पर्सोनिफिकेशन है यहाँ पे। अभी मैं इसके poetic devices बेटा अलग से बताऊंगी, बस ऐसे ही बता रही हूँ आपको। A road side stand that too, road side का जो स्टैंड है वो भी पैथेटिकली, पैथेटिकली का मतलब बड़ी दुर्दशा में प्लेड, उनसे ना प्रार्थना कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है कि रुक जाओ, मुझसे सामान खरीद लो। It would not be fair to say for a dole of bread, पर यह कहना बिल्कुल सही नहीं होगा कि वो, अ, रोड साइड स्टैंड या उस पर खड़ा हुआ व्यक्ति उनसे, लोगों से दान मांग रहा है, भीख मांग रहा है, खैरात मांग रहा है। नहीं, ऐसा नहीं है। ये कहना बिल्कुल सही नहीं होगा कि स्टैंड पर खड़ा हुआ आदमी और वो जो है वो क्या कर रहा है, खैरात मांग रहा है, डोनेशन मांग रहा है। यस, नाउ यहाँ पर डोल ऑफ ब्रेड का मतलब होता है डोनेशन, खैरात या फिर दान या फिर, अ, रोटियों के टुकड़े भीख में मांग रहा है, ऐसा नहीं है। But for some of the money, लेकिन कुछ पैसे के लिए, द कैश, पैसों के लिए, हुज फ्लो सपोर्ट्स, और उन पैसे, वो पैसा जो कि शहर का उन फ्लो, उस शहर के पैसे का प्रवाह, सपोर्ट, उनको मदद करेगा। The flower of cities from sinking and withering faint, और जिससे कि शहर के पौधे ना डूबे ना मुरझाएं। क्यों, इसके बात का मतलब क्या है? अगर शहर का पैसा गांव के लोगों को प्रॉपर सपोर्ट की फॉर्म में मिलेगा तो ही वह इतना कुछ कर पाएँगे कि शहर के फूल पौधे जिससे ना मुरझा पाएँ। जब उनके पास ही पैसा नहीं होगा तो वो शहर के लोगों के लिए क्या कर पाएँगे? शहर के लोगों के लिए वह कुछ नहीं कर पाएँगे। ये यहाँ पर फ्लावर्स जो हैं सिटी के, ये सारी चीज़ों को डिनोट करते हैं, लिविंग को डिनोट करते हैं कि वो चीज़ें, वो फ्लावर, वो हंसती हुई ज़िंदगियाँ ना मुरझा जाएँ, ना डूब जाएँ, अगर उनके पैसों का प्रवाह हमारी ओर होता रहेगा। The polished traffic, traffic polished है, ट्रैफिक जो है शिष्ट लोग जो है इस ट्रैफिक के अंदर बैठे हैं। और पॉलिश्ड मतलब क्या होता है? पॉलिश की हुई चीज़, चमकती हुई गाड़ियों में शिष्ट लोग बैठे हैं। Passed with a mind ahead, और वह सामने की ओर दौड़े जा रहे हैं, सीधे आगे की ओर दौड़े जा रहे हैं। और if ever aside a moment then out of sorts, और अगर वह एक क्षण के लिए एक असाइड, एक क्षण के लिए एक तरफ होते भी हैं, then out of sorts, out of sort का मतलब बिना बेदिमाग के, आउट ऑफ सॉर्ट का मतलब होता है कि वह ऐसे हो रहे हैं जैसे कि अपने दिमाग में नहीं है, जैसे उन्हें ROADSIDE STAND दिख नहीं रहा, जैसे कि गरीबों की गरीबी दिख नहीं रही। अगर एक सेकंड के लिए एक तरफ होते भी हैं तो वे सिर्फ अपने विचारों में खोए होते हैं। At having the landscape marred by the artless paint, और उनको क्या होता है? आर्टलेस पेंट, मेयर्ड का मतलब होता है, uh, स्पॉइल विद आर्टलेस, आर्टलेस का मतलब होता है इंफीरियर, बिना कला का। पेंट का मतलब यहाँ क्या हुआ? यहाँ पर देखिए ये लाइन इतनी इंपॉर्टेंट लाइन है यहाँ पर कि ये जो लैंडस्केप है, ये जो हाईवे का सुंदर नज़ारा है, ये बर्बाद कर दिया किसने? इस आर्टलेस पेंट ने। आर्टलेस पेंट यहाँ क्या है? आर्टलेस पेंट यहाँ पर वो गंदा सा बना हुआ शेड है जिसने इस खूबसूरत लैंडस्केप के ऊपर धब्बा लगा दिया। सिर्फ वो ये सोचते हैं at having the landscape marred with the artless paint, उन्हें लगता है कि इस सुंदर ज़मीन के ऊपर, लैंडस्केप के ऊपर, पूरी ज़मीन के ऊपर दूर तक फैली खूबसूरत ज़मीन को मेयर्ड, स्पॉइल कर दिया इस आर्टलेस पेंट ने, इस शेड ने, जो कि इस सुंदर ज़मीन के ऊपर एक क्या है, आर्टलेस पेंट है, एक बिना कला का, एक निम्न कोटि का पेंट है, निम्न कोटि की तस्वीर है ये शेड इस खूबसूरत ज़मीन के ऊपर। Of signs that with N turned wrong and S turn wrong. और फिर क्या होता है कि जो गरीब लोग होते हैं, जो साइन बोर्ड लगे होते हैं नॉर्थ की तरफ जाने के लिए, साउथ की तरफ जाने के लिए, यहाँ पर एन बेटा north direction, S south direction है। और क्या होता है कि वो गलत घूमे हुए होते हैं, है ना, नॉर्थ का डायरेक्शन, भाई उन्हें नॉर्थ जाना, उन्हें पता नहीं लगता ये डायरेक्शन किधर जा रही है, तो वो जो डायरेक्शंस होती हैं वो गलत घूमी हुई होती हैं, तो उन्हें बड़ी खींच आती है, उन्हें बड़ा गुस्सा आता है गाड़ी में बैठे लोगों को, अ, उन विलेजर्स के ऊपर कि इन्होंने इन, अ, जो डायरेक्शंस के जो साइन है इनको उलट पलट दिया।
ऑफर्ड फॉर सेल, और यहाँ पर वो बेचने के लिए क्या-क्या चीज़ों को ऑफर देते हैं। वाइल्ड बेरीज, जंगली बेर, इन वुडन क्वार्ट्स, लकड़ी के बने हुए क्वार्ट्स क्या होता है, लकड़ी के बने हुए कंटेनर के अंदर जंगली बेर रखे हैं। और क्रुक नेक्ड गोल्डन स्क्वैश, स्क्वैश ना एक तरह का बेटा, अ, वो सब्जी होती है जिसे लौकी तोरी इत्यादि कही जाती है। और वो क्या-क्या लेकर बैठे हुए हैं देखिए, ऑफर्ड फॉर सेल, बेचने के लिए वह ऑफर करते हैं जंगली बेर, लकड़ी के container, quartz meaning container, quartz meaning लकड़ी का बना हुआ एक बर्तन, उसमें उन्होंने जंगली बेर रखे हैं। और क्रुक नेक्ड गोल्डन स्क्वैश, और फिर उन्होंने ग-, टेढ़ी गर्दन वाली सुनहरे रंग की लौकी रखी हुई है, सब्जी रखी हुई है विद सिल्वर वार्ड्स, जिसके ऊपर चांदी जैसी गांठें बनी हुई हैं। वार्ड का मतलब होता है गांठें, ठीक है, ट्विस्ट बने हुए हैं, चांदी की गांठें गांठें सी बनी हुई हैं, ऐसी लौकी, लौकी लेकर रखे बैठे हैं। क्रुक नेक्ड का मतलब इसकी गर्दन मुड़ी हुई है, जो कि ऐसी लौकी, ऐसा घिया जिसकी गर्दन तो थोड़ी मुड़ी हुई है, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा घिया है। यू हैव द मनी, तुम्हारे पास पैसे हैं, but if you want to be mean, और अगर तुम चाहते हो, अगर तुम चाहते हो तो रुक जाओ, खरीद लो कुछ सामान, नहीं चाहते तो तुम कैसे हो, बड़े नीच हो तुम, तुम तो इतने नीच हो, तो अगर तुम्हारे पास पैसा है तो साथ साथ में तुम नीच भी हो। Why keep your money this crossly and go along, तो फिर ठीक है अपना पैसा अपने पास रखो। दिस क्रॉसली का मीनिंग कि बहुत ज़्यादा नाराज़ है वो, बहुत ज़्यादा नाराज़ है, जो भी फार्मर है बहुत नाराज़ है, कहता है अपना पैसा अपने पास रखो एंड गो अलोंग, और चले जाओ यहाँ से, अगर तुम्हें कुछ नहीं खरीदना ना तो अपना पैसा अपने पास रखो, चले जाओ। The hurt to the scenery would not be my complaint, इस सीनरी को, इस सुंदर दृश्य को नुकसान पहुंचाना, इस सुंदर दृश्य के लिए के में को जो है आराम पहुंच, सॉरी बेटा एक लाइन छूट गई है। और beauty rest in a beautiful mountain scene यहाँ पे, और क्रुक नेक्ड गोल्डन स्क्वैश, और उनके पास हैं टेढ़ी गर्दन की हुई लौकी विद सिल्वर वॉर्ड्स, जिसके ऊपर चांदी जैसी गांठें पड़ी हैं। और beauty rest in a beautiful mountain scene, आओ और इस सुंदर दृश्य में, सुंदर पहाड़ों के दृश्य में आराम कर लो, कम से कम कुछ मत खरीदो लेकिन आराम कर लो। यू हैव द मनी, तुम्हारे पास पैसे हैं, but if you want to be mean, अगर तुम चाहते हो कि कुछ खरीदना या कुछ करना तो ठीक है, नहीं तो तुम अगर कुछ नहीं करना चाहते तो तुम बहुत नीच हो। वाई कीप योर मनी, क्यों रखा हुआ है अपना पैसा, दिस क्रॉसली, बड़े गुस्से में कहता है फार्मर, एंड गो अलोंग, रखो अपना पैसा अपने पास, हमें ज़रूरत नहीं है, जाओ यहाँ से। The hurt to the scenery would not be my complaint, इस सुंदर दृश्य को नुकसान पहुंचाना मेरी शिकायत नहीं है।
So much as the trusting sorrow of what is unsaid और सबसे ज़्यादा दुख तब होता है जब हमारे ट्रस्ट को दुख पहुंचाया जाता है उन बातों से, वो बातें जो कि नहीं कही गई हैं, और उन बातों से जब हमें नुकसान पहुंचाया जाता है, जब हमें बहुत नुकसान पहुंचाया। देखिए यहाँ पर as much as the trusting sorrow, हम विश्वास करते हैं, बदले में हमें क्या मिलता है? दुख। ऑफ व्हाट इज अनसेड, जो कुछ नहीं कहा गया उसकी वजह से हमें क्या मिलता है? हमें मिलता है बहुत ही ज़्यादा विश्वास करने का हमें नुकसान होता है, हमें दुख मिलता है। Here far from the city we make our road side stand, यहाँ शहर से दूर हम एक रोड के ऊपर, एक अपना रोड के किनारे पर एक स्टैंड बनाते हैं। And ask for some city money to feel in hand, और हम महसूस करते हैं कि शहर का पैसा भी हमारे हाथों में आए, हम भी महसूस करें। To try if it will make our being expand, और हम भी जो है वो आ, सोचें, और हम भी सोचें, हम भी कोशिश करें कि हमारी ज़िंदगी एक्सपैंड हो रही है, हमारी ज़िंदगी प्रोग्रेस कर रही है तुम्हारे पैसे से, हम भी तो महसूस करके देखें ना। And give us the life of the moving pictures promise, और हमें भी ऐसी ज़िंदगी मिले जैसे कि चलते हुए चलचित्रों में होती है, जैसे चलते हुई पिक्चर्स में होती है, ऐसी ज़िंदगी प्रॉमिस हम, हमें भी ऐसी ज़िंदगी का प्रॉमिस मिले कि जैसी ज़िंदगी फिल्मों में होती है। That the party in power is said to be keeping from us, और जो भी पार्टी, जो भी पार्टी सत्ता में होती है, जो भी पार्टी सत्ता में या ताकत में होती है, is said to be keeping, keeping from us, वो इन सब चीज़ों को, ऐशो आराम की चीज़ों को हमसे दूर करके रखते हैं, हमें उनके पास तक फटकने नहीं देते। उन्हें तो सिर्फ हमारे वोट चाहिए, हमारी मेहनत का चाहिए, लेकिन अपना कुछ नहीं देना चाहते, सिर्फ फेक और फॉल्स प्रॉमिस करते हैं और कुछ भी नहीं। It is in the news that all these pitiful kin, कि खबरों में आया है कि जितने भी हमारे ये पिटिफुल, पिटिफुल का मतलब दयनीय, किन, देखिए कह, कहना, कहने के लिए किन का मतलब होता है रिलेटिव, हमारे क्लोज फ्रेंड्स, जितने भी हमारे ये पिटिफुल दया से भरे किन हैं, हमारे रिलेटिव्स हैं, are to be bought out, इन्हें वहाँ से निकाला जाएगा, इन्हें इनकी गंदी जगहों से निकाला जाएगा, एंड मर्सीफुली गैदर्ड इन, और बड़ी दया से इन्हें इकट्ठा किया जाएगा। टू लिव इन विलेजेस, गांव में उस जगह पर रखा जाएगा, next to the theatre and the store, जहाँ पर थिएटर भी होंगे और स्टोर भी बना हुआ होगा। तो ये जो है प्रॉमिसेस, जो फेक प्रॉमिसेस जो भी पार्टी आती है वो लोग करते हैं विलेजर्स से कि ये खबरों में आया है कि उनको यहाँ से निकाल करके अच्छी जगह रखा जाएगा, गाँव के अंदर रहने लायक जगहें बनाए जाएंगे जहाँ पर फिल्में देखने के लिए थिएटर होंगे और स्टोर हाउसेस होंगे।
Where they won't have to think for themselves anymore, और ऐसी अच्छी जगह रखा जाएगा जहाँ पर they, they here refers to all the villagers, यहाँ उन्हें वहाँ रखा जाएगा जहाँ पर वह अपने बारे में और ज़्यादा नहीं सोच पाएँगे। वाइल ग्रीडी गुड डोयर्स, जबकि लालची और अच्छा काम करने वाले, जो अच्छा काम करने वाले लालची होते हैं, नहीं बेटा, यहाँ पर ये जो दिया हुआ है दो ऑपोजिट वर्ड्स आए हुए हैं, ग्रीडी गुड डोयर्स, लालची अच्छा करने वाले, बेनिफिशिएंट बीस्ट ऑफ प्रे, और लाभ करने वाले शिकार करने वाले जानवर, लाभकारी शिकार करने वाले जानवर। दो ऑपोजिट ऑपोजिट बातें आई हैं, ग्रीडी का ऑपोजिट गुड डोयर्स और बेनिफिशिएंट का बीस्ट ऑफ प्रे। इसमें भी एक poetic device है, अभी मैं आपको समझाऊँगी। Swarm over their lives and forcing benefits, swarm over their lives, उन गरीब लोगों के ऊपर काफ़ी मात्रा में इकट्ठे हो जाते हैं, अपने बेनिफिट्स एनफोर्स का मतलब जबरदस्ती के अपने बेनिफिट उन पर ला देते हैं। दैट आर कैलकुलेटेड, और ये बड़े ही कैलकुलेटेड का मतलब क्या होता है, हम कहते हैं ना ये बड़ा ही कैलकुलेटेड दिमाग का आदमी है, तो वहाँ कैलकुलेटेड का मीनिंग ये हुआ कि सोच समझ के जोड़ना घटाना कि किस में मुझे सबसे ज़्यादा फ़ायदा और सामने वाले को सबसे ज़्यादा नुकसान। तो यहाँ पर that are calculated to soothe, soothe का मीनिंग होता है टू गिव कंफर्ट, कि आराम देने के लिए ये लोग बड़े ही गणना वाले होते हैं, गिनती वाले होते हैं। Them out of their wits, और वो आराम देते हैं अपने आप को अपनी बुद्धि के जरिए। दियर विट्स, अपनी बुद्धि, विट क्या होती है, बुद्धि, अपनी बुद्धि के जरिए अपने आप को कैसे आराम देना है, ये सारी कैलकुलेशन वो लोग लगा लेते हैं। और कि कैसे जो गरीब लोग हैं दिखावे के लिए उन्हें बहुत कुछ करना है, लेकिन एक्चुअली उनके लिए कुछ नहीं करना, उनका छीनना है। Now and and by teaching them how to sleep, और ये वो उन्हें सिखाते हैं कि कैसे सोना है, कैसे सोया जाए, आराम की नींद कैसे सोई जाए। दे स्लीप ऑल डे, जबकि वे खुद सारा दिन सोते हैं। Destroy their sleeping at night the ancient way, और जो प्राचीन तरीका है रात में सोने का, वह उनका सारा का सारा वह नष्ट भ्रष्ट कर देते हैं, तबाह कर देते हैं। ये जो अमीर होते हैं, पैसे वाले होते हैं, सत्ता में जो लोग होते हैं, जो पावर में होते हैं, और वे लोग गरीब लोगों की नींदें बर्बाद कर देते हैं। और उन वह रात दिन में सोते हैं और रात में क्या होता है, बहुत तरीके हैं गरीब लोगों को किस तरह से, क्योंकि आ, वो थोड़ी सी चीज़ों के अंदर ही उनकी आदतें ऐसी ख़राब हो जाती हैं कि उन्हें लगता है कि हमें आराम मिल रहा है, बस आराम ही आराम। आराम बात आराम की नहीं होती, सिर्फ जो अमीर होते हैं वो अपने फ़ायदे के लिए ही उतनी चीज़ें उन्हें देते हैं जिससे कि उनकी आदतें अच्छी ना हो। Now Sometimes I feel myself I can hardly bear. कभी कभी मैं सोचता हूँ अपने बारे में कि मैं बड़ी मुश्किल से ये सब चीज़ें सहन कर पा सक रहा हूँ, कि मैं ये सब चीज़ें जो देखता हूँ ना, गरीबों के हालत देखता हूँ, ये मैं मुश्किल से सहन कर पा सक रहा हूँ। The thought of so much childish, ये मेरा जो विचार है, जो मैं जो विचार है ये बड़ा ही बच्चों जैसा है, लॉन्गिंग इन वेन, और बच्चों जैसी इच्छाएँ करना बेकार की व्यर्थ है। क्या बेकार की इच्छाएँ करना व्यर्थ है? देखिए, the sadness that lurk near the open window there, और शेड के पास जो एक घर है उसमें खुली हुई खिड़की है। द सैडनेस दैट लर्क्स, वे उदासी जो उस खुली हुई खिड़की के पीछे छुपी हुई है, है ना, छुपी हुई है। कौन सी उदासी छुपी हुई है कि शेड जहाँ लगा है उसके बराबर में जो घर है वहाँ विंडो बनी हुई है, उस विंडो में से लोग देखते हैं और बच्चों की तरह इच्छा करते हैं। ये सारी की सारी जो उदासी छुपी हुई है, that waits all day in almost open prayer, और खुली प्रार्थना करते हैं, लगभग सारा दिन इंतज़ार करते हैं उस खिड़की में से। For the squeal of brakes, squeal is a sound, घिच की आवाज़, जैसे ब्रेक लगता है तो उसकी आवाज़ होती है, उसकी ब्रेक की आवाज़ की इंतज़ार करते हैं सारा दिन कि आए कोई यहाँ खिड़की के पास रुके, शेड के पास रुके और उसकी ब्रेक यहाँ पे लगे। The sound of a stopping car, रुकती हुई गाड़ी की आवाज़ को सुनने के लिए वे खिड़की खोल करके बच्चों जैसी इच्छाएं करके खड़े हैं। Of all the thousand selfish cars that pass, और जितनी भी स्वार्थी सैकड़ों हजारों कारें हैं वो यहाँ से गुजरती चली जाती हैं, कोई रुकता नहीं है, कोई ध्यान नहीं देता। जस्ट वन टू इंक्वायर, कभी कभी कोई कार रुक भी जाती है तो ये कार्यवाही करने के लिए what are farmers price are, और कि यहाँ पर just one to inquire what are farmers price are, और यहाँ पर एंड वन is dead stop, कि किसान के क्या प्राइसेस हैं, यहाँ पर इंक्वायर करने के लिए कि क्या कीमतें हैं किसान की। एंड वन डेड स्टॉप, अगर एक रुक भी जाए, but only to plough up grass. Plough up grass का मीनिंग क्या होता है? उलटना, घास को गाड़ी से दबाकर पिचका कर उलटना। तो यहाँ पर अगर एक गाड़ी रुक भी जाती है तो सिर्फ घास को पलटने के लिए, in using the yard to back and turn around, और वह खाली जगह, इन यूजिंग द यार्ड, खाली जगह का प्रयोग करने के लिए बैक करते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी गाड़ी मोड़नी होती है, इसलिए गाड़ी को पीछे करके और आगे की ओर मोड़ते हैं, जिससे कि सारी घास दबकर पलट जाती है। एंड अनदर टू आस्क, और कोई और जब रुकता है, एक गाड़ी तो अपने आप को बैक करने के लिए रुकती है, and another to ask could they sell it a gallon of gas, और एक जो है वो रुकता है ये पूछने के लिए कि क्या उनके पास गैस का गैलन है। तो आप देखिए जो शेड पे छोटी छोटी चीज़ें बेच रहे हैं उनके पास गै, गैलन, गैस का गैलन होगा। नाउ दे कुडंट, उनके पास नहीं हो सकता। This crossly they had none, didn't it see, नहीं उनके पास कोई नहीं है, क्या उन्हें दिखाई नहीं देता। और यहाँ पर sometimes motorist stop to enquire if they could get a gallon of gas from the stand, कि उन्हें लगता है कि स्टैंड पर गैस का एक गैलन मिल जाएगा। और the people at the stand get annoyed, और जो स्टैंड पर लोग खड़ा, खड़े हुए होते हैं ना, वो चिढ़ जाते हैं, स्पेशली उन मोटरिस्ट से जो कि गैस की इंक्वायर करते हैं, गैस के बारे में पूछते हैं, और वह नाराज़ हो जाते हैं सिटी फोक के ऊपर, शहर के लोगों के ऊपर, उनकी अज्ञानता पर नाराज़ होते हैं कि वह देख नहीं सकते कि उनके पास में गैस का गैलन वे नहीं बेच रहे हैं। No in country money the country scale of gain. यहाँ पर पोइट एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कहता है। The poet notes sadly that the prosperity in the city is not trickling down the villages at all. यहाँ पर नो इन कंट्री मनी, नहीं गांव का पैसा, the country scale of gain, गांव के जो मापदंड हैं उनके फ़ायदे का पैसा, और यहाँ पर जो प्रॉस्पेरिटी सिटी की है ना बेटा, वो गांव की और ज़रा भी नहीं आ रही है। तो गांव मुरझाते चले जा रहे हैं, अगर गांव मुरझाएंगे तो हमारे हम भी मुरझा जाएंगे नाउ। इसीलिए जो पुअर लोग हैं, now the requisite lift of spirit has never been found. Requisite का मीनिंग होता है, रिक्विजाइट के का, जस्ट अ मिनट, यहाँ पर जो पोइट जिस तरीके से बता रहा है, रिक्विजाइट का मीनिंग होता है अपेक्षित, बिल्कुल जो लोग अपेक्षित हैं और अ, जिनकी कोई, अ, जिनको कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है, जो कि बिल्कुल इग्नोर्ड हैं, the ignored lift of spirit has never been found. और वो आत्माएं किसानों की जो बिल्कुल अपेक्षित हैं वह कभी भी ऊपर नहीं आ पाती अगर शहरों का ज़रा भी पैसा, अगर वहाँ पर शहरों का लगातार पैसा जो है वो अगर गांव में भी जाता है तो गांव भी फले फूलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। द रिक्विजाइट अनअपेक्षित, जो कि अपेक्षित है, लिफ्ट ऑफ स्पिरिट आत्मा, और लिफ्ट का मतलब होता है ऊपर नहीं उठ पाती है, हैज नेवर बीन फाउंड, कोई ऐसी आत्मा नहीं है जो कि शहर के पैसों से ऊपर की ओर आ जाए। और so the voice of the country seems to complain, और इसीलिए यहाँ पर कंट्री ना बेटा विलेजेस के लिए आया हुआ, कंट्री साइड जिसे कहते हैं, और गांव की जो आवाज़ होती है जो ऐसा लगता है कि कंप्लेन कर रही है गाँव की आवाज़, वो गाँव की आवाज़ जो कि the people from the countryside complain of the backwardness of the country, और वह गाँव के लोग गाँव की आवाज़ में कंप्लेन करते हैं अपने पिछड़ेपन की। I can't help owning the great relief it would be, और मैं सहायता ही भी नहीं कर पाता उन लोगों की। इस पर आकर के पोइट को बड़ा फील होता है, I can't help, मैं सहायता नहीं कर सकता, ओनिंग द ग्रेट रिलीफ, मैं उन्हें कोई महान आराम नहीं दे सकता। It would be to put these people at one stroke out of their pain. ऐसा होना चाहिए कि उन लोगों को, ऐसे लोग जो कि गरीबी का जीवन जी रहे हैं, मिजरेबल जीवन जी रहे हैं, उनको stroke out of their pain. Stroke का मतलब क्या होता है यहाँ? स्ट्रोक का, एट वन स्ट्रोक का मतलब होता है एक ही झटके में, एक ही झटके में इन लोगों के दुख दर्दों को ख़त्म कर दो। और एक ही झटके में दुख दर्द इनके कैसे ख़त्म होंगे? एक ही रास्ता है, दैट इज डेथ. तो पोइट का ये सुझाव मुझे तो अच्छा लगा नहीं कि पोइट जो ये कहता है कि एक ही झटके में जो है उनके दुख दर्दों को ख़त्म कर दो, उन्हें डेथ दे दो। And then next day as I come back into the scene, scene का मीनिंग क्या होता है? कन्फेस करना, स्वीकार करना। देखिए पोइट को भी लगा होगा अगले दिन जब मैं वापस आता हूँ अपनी स्वीकृति देने के लिए, अपनी बात को स्वीकार करने के लिए, I wonder how I should like you to come to me. और मुझे हैरानी होती है, पोइट इतना इमोशनल हो जाता है कि उनके पेन से पोइट को भी दर्द होता है और वो चाहता है कि उनकी लाइफ जो है वो I wonder how I should like you to come to me, और चाहता है कि उनकी लाइफ जो है पूरी तरह से चेंज हो जाए इन वन गो, एक ही बार में। और फिर उसके बाद में वो ये भी सोचता है I should like you to come to me, I wonder how, मैं सोचता हूँ, मैं हैरानी करता हूँ कैसे जो है I should like you to come to me, मैं चाहूँगा कि तुम मेरे पास आओ, and offer to put me gently out of my pain, और मैं, मैं मुझे मेरे दर्द से तुम बाहर निकालो। और जो पोइट है अच्छी तरह जानता है कि किसी के भी दुख दर्द इतनी आसानी से नहीं जाते, और इसीलिए जो पोइट है ये सारी की सारी बातें जो लास्ट में आती हैं कि लोगों के दुख दर्द दूर हो जाएँगे, सब अनरियलिस्टिक एक्ट हैं। ये सारे के सारे ऐसे एक्ट हैं कि जिनको, जिन्हें हम जो है वो सच्चाई के उसमें फ्रेम में लगाकर नहीं देख सकते। ओके, तो यहाँ पर जो पोएम है इस पोअम के अंदर इतना बढ़िया डिस्क्रिप्शन दिया है पोइट ने पुअर पीपल का और इसके साथ साथ रिच पीपल का। उन लोगों के बीच में जो है वो एक कैसी दीवार है यहाँ पर, और वो दीवार जो है वो पैसों की दीवार है। यस बेटा, आइए इसके poetic devices डिस्कस करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप आ जाइए, देखिए यहाँ पर पे, आ, जो थर्ड लाइन जो दी हुई है, a roadside stand that too pathetically plead. तो यहाँ पर मैं बता देती हूँ आपको, देखिए पैथेटिकली प्लेड, यहाँ पी और पी से स्टार्ट हो रहा है, that's why it is alliteration, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ और भी है, आ, और यहाँ आ जाइए, जैसे जस्ट अ मिनट, यहाँ आए आप पॉलिश्ड ट्रैफिक, ये देखिए आइए यहाँ पॉलिश्ड ट्रैफिक, यहाँ पर ट्रांसफर्ड एपिथेट है। ट्रांसफर्ड एपिथेट क्या होता है? ट्रांसफर एपिथेट, ट्रांसफर एपिथेट का मीनिंग कि जब ट्रैफिक जो है वो पॉलिश्ड नहीं है, लेकिन पीपल जो हैं वो it is associated with traffic are polished, जो लोग हैं इससे जुड़े हुए वो पॉलिश्ड हैं, वो लोग सिविलाइज्ड हैं, वो लोग शिष्ट हैं। तो यहाँ पर इसीलिए ट्रांसफर्ड एपिथेट है। इसी तरह से आ जाइए आप सेल्फिश कार्स पर। अच्छा ठीक है, नंबर वाइज हम करते जाते हैं डिस्कस यहाँ पे। फिर आइए यहाँ पर, just a minute, just a minute बेटा, आप आइए, इसको हम हटा देते हैं यहाँ पे। फिर आइए नेक्स्ट वाले इस पे आ जाइए। यस यस, ऊपर ऊपर चल चलते जाइए यहाँ पे। आ, ये आइए ग्रीडी गुड डोयर्स, यहाँ आइए, देखिए ये ग्रीडी गुड डोयर्स और बेनिफिशिएंट बीस्ट ऑफ प्रे, यहाँ पर ये दोनों के दोनों ग्रीडी भी है और गुड डोयर्स भी हैं। तो ये मैंने आपको बताया था कि ये एक ऑपोजिट है, यहाँ पर ग्रीडी और गुड, यहाँ जी और जी आ रहा है और बी और बी। यहाँ पर एलिट्रेशन तो है, लेकिन एलिट्रेशन के अलावा यहाँ पर ऑक्सीमोरॉन है, ठीक है। ऑक्सीमोरॉन क्या होता है? जब एक साथ दो ऑपोजिट वर्ड्स आ जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर एलिट्रेशन भी है, क्योंकि यहाँ पर जी और जी की रिपीटिशन है और बी और बी की रिपीटिशन है, तो एलिट्रेशन तो है, लेकिन एक साथ साथ एक ही दो फ्रेजेस यहाँ दिए हुए हैं, इसमें ऑपोजिट वर्ड एक दूसरे के आए हैं, that's why it is oxymoron. Now देखिए <clears throat> ऊपर आइए, यहाँ पर the flower of cities from sinking and withering faint, यहाँ पर ये देखिए the, just a minute, the flowers, ये देखिए यहाँ पे लाइन आ जाइए, ये देखिए ये द फ्लावर्स ऑफ सिटीज़, यहाँ पर सिटीज़ के फूल कौन हैं? यहाँ पर सिटीज़ फूल नहीं है, यहाँ पर ऑल द लिविंग बीइंग को उन्होंने फूल कहकर बुलाया, इसीलिए मेटाफोर। ओके, यहाँ पर फिर आइए आप swarm over their lives, swarm over their lives का यहाँ पर आइए, जस्ट अ मिनट बेटा, स्वार्म ओवर देयर लाइव्स, ये देखिए यहाँ पर स्वार्म ओवर देयर लाइव्स का मतलब है उनकी लाइफ में स्वार्म होता है मक्खियों के झुंड की तरह। कौन मक्खियों का झुंड है? अमीर लोग गरीब लोगों के ऊपर उनसे फ़ायदा निकालने के लिए मक्खियों की तरह उनकी लाइफ पर भिनभिनाते हैं। That's why it is also metaphor. Okay, अच्छा फिर आ जाइए teaching them to sleep they sleep all day. यहाँ पर देखिए उनको सिखाते हैं and teaching them to sleep, ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए ये भी मेटाफोर है। ओके, ये भी मेटाफोर है, सेम है ये। अच्छा फिर आ जाइए यहाँ पर <clears throat> पर्सोनिफिकेशन आइए, देखिए ऊपर आइए, यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन कहाँ पर है? पर्सोनिफिकेशन के अंदर जहाँ पर ह्यूमन बीइंग के कैरेक्टरिस्टिक्स नॉन ह्यूमन पर डाले जाते हैं। अ रोड साइड स्टैंड, यहाँ देखिए a road side stand, just a minute, a road side stand that too pathetically plead. तो ये जो रोड साइड स्टैंड है ना, यहाँ पर एलिट्रेशन तो है ही बेटा, बताया मैंने आपको, लेकिन यहाँ पर रोड साइड स्टैंड को ह्यूमन की क्वालिटी दी हुई है कि वो पैथेटिकल है, बड़ा ही दयनीय उसकी दशा है। ओके, फिर आइए यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, अब हम पर्सोनिफिकेशन के एग्जाम्पल निकाल रहे हैं। ओके, ये पर्सोनिफिकेशन हो जाएगा। अब फिर आइए यहाँ पर सैडनेस दैट लर्क्स, देखिए आइए <clears throat> sadness that lurks near the open window there, यहाँ देखिए, ये देखिए the sadness, just a minute, the sadness, देखिए वो उदासी जो कि खुली हुई खिड़की में छुपी हुई है, यहाँ पर ओपन और लर्क, वैसे तो अपोजिट वर्ड है लेकिन बेटा एक साथ नहीं आए, अगर ये एक साथ आते तो यहाँ ऑक्सीमोरॉन होता, ठीक है। तो यहाँ पर द सैडनेस, वो उदासी छुपी हुई है, छुपता मनुष्य के गुण है, छुपने का गुण मनुष्य का है, उदासी का नहीं, इसलिए यहाँ पर क्या है, ये भी पर्सोनिफिकेशन है, ठीक है। फिर आइए पर्सोनिफिकेशन का मीनिंग, यहाँ आइए आप ये जस्ट अ मिनट, ये देखिए आइए वॉइस ऑफ कंट्री कहाँ है यहाँ पर voice of country, just a minute, just a minute, मैं अभी निकालती हूँ इसमें से वॉइस ऑफ कंट्री।
यहाँ आइए लास्ट पैराग्राफ पर, लास्ट पैराग्राफ में जस्ट अ मिनट, ये देखिए यहाँ पे वॉइस ऑफ द कंट्री, देखिए ये रहा वॉइस ऑफ द कंट्री, ग्रामीण क्षेत्रों की आवाज़। आवाज़ तो सिर्फ वॉइस वर्ड तो ह्यूमन बीइंग के लिए आता है, that's why it is also personification. Okay, तो ये है इसके poetic devices और इन poetic devices को आप कर सकते हैं। ओके बेटा, यस, नाउ नेक्स्ट वीडियो तक के लिए good luck and good bye. Thanks for watching my video and मैं बहुत हेल्प uh, बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ कि मेरे चैनल को आप uh, जो है वो सब्सक्राइब कर रहे हैं, कमेंट्स भी आ रहे हैं आपके। और please this is my new channel, इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और प्लीज़ लाइक भी कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि जो भी नया वीडियो होगा वो आपके पास पहुंच जाएगा। Okay, thanks for watching again और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए good luck and good bye.